Hello everyone, welcome to go for agriculture. So guys, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे minor pest of rice. जो हमारा लास्ट लेक्चर था उसमें हमने पढ़ा था मेजर पेस्ट ऑफ राइस, जो हमने seven major pest of rice को डिस्कस कर लिया है। और आज का जो हमारा लेक्चर है उसमें हम डिस्कस करेंगे minor pest of rice, जो कि है टोटल फाइव। मैंने नेम्स तो आपको लास्ट लेक्चर में बताए थे और अभी जस्ट भी बताऊंगा, और साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कुछ important M C Qs related to pest of rice. तो सो गाइज, जो uh, पहला माइनर पेस्ट है राइस का वो है ईयर हेड स्टिंक bug. आपने इसे देखा होगा, इस इंसेक्ट को आपने देखा होगा, ये बहुत ही गंदा स्मेल करता है। अगर आपने इसे टच कर दिया तो इनका स्मेल जो होता है बहुत ही बुरा होता है। इसका दूसरा नाम जो है सील्ड bug भी कहते हैं, क्योंकि इनका जो फिजिकल अपीयरेंस होता है एक सील्ड की तरह होता है, शेप भी वैसी और कलर भी वैसी। रेड स्पॉटेड bug भी कहते हैं इसको, ठीक है। इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है मेनिडिया हिस्टीरियो, ठीक है। और जो इसकी फैमिली है, सॉरी जो ऑर्डर है वो है हेमिप्टेरा, ठीक है। इसका जो निम्फ और एडल्ट है दोनों ईयर हेड से सक करते हैं, ठीक है, और ग्रेन्स को चैफी कर देते हैं, ठीक है। तो इनका तो बस यही ऐसा फीचर है कि ग्रेन्स को डिस्टर्ब करेंगे और मतलब ईयर हेड नाम ही है ना, ठीक है। तो ये ईयर को, प्लांट के ईयर को यानी राइस के ईयर को ख़राब करते हैं, ठीक है। और वहाँ से क्या कर देते हैं, सक करते हैं उनके मिल्किंग स्टेज से जूस को, या कह सकते हैं सैप को, ठीक है। जो सेकंड यानी नाइन्थ नंबर पे है, क्योंकि सेवन देखो यहाँ पे हमने इसका जो नंबरिंग करा है वो एट्थ पे करा है, क्योंकि हमने जो सेवन तक पढ़ा है वो मेजर पेस्ट ऑफ राइस थे। एट्थ नंबर पे हमने फर्स्ट माइनर पेस्ट पढ़ा राइस का। नाइन्थ नंबर पे है राइस स्ट्रिप bug, ठीक है, टेट्रोडा हिस्टेरोइड्स, ठीक है। इसका जो ऑर्डर है वो भी हेमिप्टेरा है। The nymph and the adult suck the sap from the stem and cause stunting, ठीक है, stunting and yellowing of tillers. कहने का मतलब है इनके जो इंसेक्ट्स होते हैं यानी जो निम्फ और एडल्ट होते हैं वो सैप को सक करते हैं स्टेम से और कॉज करते हैं स्टंटिंग, यानी छोटा हो जाना, प्लांट छोटे रह जाते हैं, मतलब growth come, and yellowing of tillers. Adult को अगर हम देखेंगे तो adult is brown with a prominent V shape mark on its back, ठीक है। उनके बैक पे क्या होता है, वी शेप मार्क होता है। It lays cylindrical eggs in rows on the under surface of the leaf. Leaf के जो का जो नीचे वाला सरफेस होता है, ठीक है, जिसको एबैक्सियल सरफेस कहते हैं, वहां पे सिलेंड्रिकल एग्स रोज में ले करते हैं। एक पीरियड जो होता है वो फाइव टू सेवन डेज का होता है, यानी हैचिंग हो जाती है। फिर निम्फ जो स्टार्ट होते हैं वो nymphal period forty to fifty days का होता है। लाइफ साइकिल ये कंप्लीट करते हैं forty nine to sixty two days में।
एडल्ट की जो लॉन्जिविटी है वो टू वीक्स की होती है, ठीक है। तो ये हो गया इस जो हमारा सेकंड वाला जो माइनर पेस्ट है राइस स्ट्रिप्ड bug, इसके बारे में। और ये स्ट्रिप्ड इसलिए है कि इनके जो बॉडी है उसके ऊपर वी शेप का स्ट्रिप पाया जाता है, मार्क पाया जाता है, ठीक है। जो नेक्स्ट है थर्ड माइनर पेस्ट यानी टेंथ नंबर पे वाइट राइस leaf hopper, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम है कॉफाना स्पेक्ट्रा। ये भी जो फैमिली है इसकी, सॉरी जो ऑर्डर है वो है हेमिप्टेरा, और आप यहाँ पे इसको देख सकते हो इमेज में, ठीक है। इनके जो निम्फ और एडल्ट होते हैं वो भी सक करते हैं सैप को, causing yellowing of leaves and stunting of tillers, ठीक है। मतलब लीफ का येलोइंग करते हैं और स्टंटिंग ऑफ यानी जो टिलर्स है वो छोटे ही रह जाते हैं। टिलर्स अगर छोटे रह गए तो हमारा प्रोडक्शन क्या होगा, डाउन होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये सब सारी चीज़ें ध्यान रखनी है कि कौन सीड को ख़राब करता है, कौन उनके टिलर्स को ख़राब करता है, कौन उनके हाइट को यानी उनके फिजिकल अपीयरेंस को ख़राब करता है, ठीक है। Nymph are elongated and pale green coloured, ठीक है। Adults are white in colour, जैसे आप यहाँ पे जो इमेज देख रहे हो ये किसका है, एडल्ट का है। Three to four times larger than the green leaf hopper, they are the biggest of rice hoppers. कहने का मतलब है राइस हॉपर हमने जितने पढ़े, मेजर पेस्ट में भी हमने हॉपर्स पढ़े थे, ठीक है, उनमें से सबसे बड़ा जो हॉपर होता है वो rice, white rice hop, leaf hopper होता है, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट है माइनर पेस्ट वो है ब्लू राइस leaf hopper, ठीक है। इसका भी ऑर्डर है जो है हेमिप्टेरा है और साइंटिफिक नेम यहाँ पे मेंशन मैंने किया हुआ है, ठीक है। आप इसको प्रोनाउंसिएशन कर लेना इसका। Nymph and adult suck the sap of leaves and causes hopper burn. मैंने बताया था फील्ड में हॉपर बर्न होता है जहाँ पे ब्राउनिंग या फिर येलोइंग कहीं कहीं पे आ, दिखता है फील्ड में। In the seedling in the form of whitish waxy lines of leaf on the leaf blades in the initial stage of the attack and subsequent drying. कहने का मतलब है जब हॉपर बर्न होता है सीडलिंग स्टेज में तो ये whitish waxy lines on the leaf blade, leaf का जो कॉर्नर होता है उसके ऊपर एक वाइटी वैक्सी अपीयरेंस बनाते हैं, लाइंस बनाते हैं इनिशियल स्टेज में, ठीक है। और जैसे सब्सिक्वेंट टाइम बीतता जाता है तो ये जो अटैक है वो ड्राइंग कॉज करता है, ठीक है। और ब्राउन मतलब ब्राउन जो बर्निंग लाइक अपीयरेंस होता है वो फील्ड में दिखने लग जाता है। Small blue hopper leaf hopper with yellowish vertex having black patch in the middle of pronotum, ठीक है। जो स्मॉल ब्लू लीफ हॉपर्स होते हैं उनके येलोइश वर्टेक्स होते हैं, वर्टेक्स मतलब एंड जो है उसका येलोइश होता है, having a black patch in the middle of pronotum, ठीक है। बहुत ईजी है। और जो लास्ट है, ठीक है, zig zag striped leaf hopper, जिसको हम लोग बोलते हैं रेसिलिया डोर्सालिस, ठीक है, जिसका ऑर्डर है Hemiptera. Both nymphs and adults suck plant sap and causes tip drying and orange discoloration of both margins of leaf. कहने का मतलब है जो निम्फ और एडल्ट है सक करते हैं सैप को and cause tip drying and orange discoloration of both margins of the leaf.
लीफ के जितने भी मार्जिन्स हैं उन सबको क्या करते हैं, डीकलराइज कर देते हैं। Adults have white fore wings, ठीक है, जो आगे की विंग है वो वाइट होती है, with pale brown bands forming a shape of W, ठीक है। आप इस इमेज में देखो, लेफ्ट वाली इमेज में उनके विंग्स के के ऊपर जो इमेज है वो किस तरह का है, डब्लू शेप का है, ठीक है। इनकी अगर बायोनॉमिक्स के बारे में बात करें तो एग, निम्फ, ठीक है, एडल्ट। निम्फ जो है वो थोड़ा बड़ा होता है, फिर वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये है हमारे कुछ minor pest of rice. Major pest मैंने लेक्चर नंबर 27 यानी इससे जस्ट वाल, पहले वाले लेक्चर में डिस्कस कर दिया है। आई होप बच्चों आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। किस, किसी को भी कुछ प्रॉब्लम है तो वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है, या फिर आप हमारे Instagram channel goforagriculture वहाँ पे भी आके इससे क्वेश्चन रेज कर सकते हो, ठीक है। अब जो टाइम आ गया है, हमें, हमने टोटल राइस के पेस्ट को डिस्कस कर लिया है, अब इन पे कुछ एमसीक्यूज क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, हम यहाँ पे अप्रॉक्स 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। आप देखते चलना, हमने जो डिस्कस किया है उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। Terminal rolling and drying of leaves from tip to base in both rice nursery and main field, किसके केस में था? जो सबसे पहला हमने मेजर पेस्ट पढ़ा था थ्रिप्स, उनके केस में होता था। उसका आंसर जो होगा थ्रिप्स होगा, मतलब टर्मिनल रोलिंग होगी और drying of leaves from the tip to base किसमें होगा, थ्रिप्स के केस में, ठीक है। Blanks act as a vector of rice tungro virus, ठीक है, ये मैंने कहाँ बताया था, आप यहाँ पे देखो, वेक्टर मैंने बताया था टुंगरो वायरस का। वेट मैं आपको दिखाता हूँ, वन मिनट। यहाँ देखो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जो रेड लाइन है उसके जस्ट नीचे आप यहाँ पे देखो, मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है vector of rice tungro virus, कौन है ये? यहाँ पे देखो ग्रीन leaf hopper, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका साइंटिफिक नेम मेंशन है नेफोटेक्टिस वेरसेनेंस, ठीक है। इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, वेट, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1। थर्ड है ईटीएल और जीएलएच इन टुंगरो एंडेमिक एरिया, ठीक है। ईटीएल कहने का मतलब है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल कब होता है, जीएलएच ग्रीन leaf hopper, ठीक है। वो अगर दो पर हिल अगर आपको दो नंबर में दिख जाए, यानी दो हो, तो ईटीएल हमें अप्लाई करना होता है, ठीक है, option number 1। Alternate host for स्ट्रेंचो स्ट्रेंटोथ्रिप्स biformis is Echinochloa species, ठीक है, अल्टरनेट होस्ट पूछ रहा था। फिफ्थ नंबर पे है which of the following is the white leaf hopper, ठीक है, साइंटिफिक नेम दे रखा है कॉफना स्पेक्ट्रा, ठीक है, आप ये नाम याद कर लेना, साइंटिफिक अगर याद हो जाए तो याद हो जाए, नहीं तो जो इंपॉर्टेंट मेजर पेस्ट है एटलीस्ट वो तो आप जरूर याद कर लेना उनका। ठीक है, सिक्स्थ नंबर पे है which of the following is a blue rice leaf hopper, अभी हमने जस्ट डिस्कस किया था। ठीक है, इसका ऑप्शन आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, hopper burn is the symptom of, बहुत सारा हमने भी पढ़ा था। ठीक है, तो जितना भी यहाँ पे हम, हमने मेंशन कर रखा ऑप्शन उन सब में होता है। हॉपर बर्न मैक्सिमम सारे, अ, हॉपर्स के केस में होता है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा all the above. Eighth number है use of synthetic pyrethroids may cause resurgence of sucking pest in rice, say true और फॉल्स। तो इसका जो आंसर होगा ट्रू। अगर सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड्स अगर यूज़ करते हैं तो रीसर्जेंस करता है सकिंग पेस्ट का। ठीक है, सही बात है। नाइन्थ नंबर है tip drying and orange decoloration of rice leaves the typical symptom of, अभी हमने पढ़ा था, जस्ट अभी पढ़ा था ना, ये देखो ये वाला यहाँ पे है ऑरेंज डीकलरेशन, किसका है ये? Zig zag striped leaf hopper यानी रेसिलिया डोर्सालिस का। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? Option number C. Which of the following pest causes damage of the grain at milking stage? Ear head bug. ठीक है, ईयर हेड यानी ईयर को इन्फेक्ट करता है। ठीक है, और मिल्किंग स्टेज रखा लिखा हुआ है तो आप पहले से ही ध्यान रखना कि मिल्किंग स्टेज में जो है वो bug ही इन्फेक्ट करते हैं, क्योंकि वो सीड्स को क्या करते हैं, पंचर करते हैं। ठीक है, blanks as a vector of ragged stunt and wilted stunt. ठीक है, जो इसका आंसर होगा नीला पर्वता ल्यूजेंस, ऑलरेडी इस नोट्स में मेंशन है, आप इसको ऊपर पढ़ना। ट्वेल्थ नंबर है blank as blank act as a vector for transitory yellowing disease. ठीक है, इसका भी आंसर होगा नीला पर्वता ल्यूजेंस। ठीक है, ये क्वेश्चंस आपको ध्यान रखना, जब कॉम्पिटिटिव पेपर में आप बैठते हो तो ये सिम्टम्स के बेसिस पे, इनके टिपिकल सिम्टम्स के बेसिस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो उस टाइम पे आपको ये बहुत अच्छे से काम आएगा। थर्टींथ नंबर है zig zag striped leaf hopper belongs to, ठीक है, सिका डेडी डेडी सॉरी सिका डेडलीडेई। ठीक है, जो इसका आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी। आप देखो अभी जस्ट हमने डिस्कस किया था zig zag striped leaf hopper है ना, यहाँ देखो, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है हेमिप्टेरा के जस्ट पहले यहाँ पे। ठीक है, तो जो भी यहाँ पे क्वेश्चंस हैं वो सारे इसी नोट्स से हैं, तो ध्यान रखना आप इस नोट्स को भी अच्छे से पढ़ोगे। ठीक है, rice black bug belongs to Podopidae. ठीक है, फिफ्टीन नंबर है ETL for rice ear head bug in milking stage is 16 bugs per 100 panicles और 3 बग्स पर हिल। ठीक है, 16 नंबर है green mirid bug which feeds on bph, blanks पूछा है। ठीक है, तो इसका मतलब पूछ रहा है कि जो ये bug है वो किस पे ये करता है, फीड करता है। ठीक है, तो साइरो हिनस लिविडिपेनिस, ठीक है, लिविडिपेनिस इसका आंसर होगा। सेवनटीन्थ नंबर है alternate wetting and drying is a good management technique for controlling. इसका जो आंसर होगा वो होगा bph, brown plant hopper. Rice ear head bug belongs to the blanks family, Ailuridae, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन सारे डिस्कस कर लिए हैं। देखो ये सारे क्वेश्चंस मुझे भी सारे याद नहीं होते हैं, मैं जब बार बार इन्हें पढ़ता हूँ तो मुझे ये चीज़ें याद होती हैं। और खासकर साइंटिफिक नेमिंग जब आप प्रोनाउंसिएशन करते हो उसका, तो ध्यान रखना कि आप प्रोनाउंसिएशन ज़रूरी नहीं है कि स्पेलिंग वाइज करो, आपको जिस तरीके के लिए आपको ऑप्शन मार्क करने होते हैं, ठीक है, तो आप उसको इस तरीके से याद किया करो कि आपके मुँह पे वो प्रोनाउंसिएशन आप अपने हिसाब से बना लो कि आपको बोलने में भी अटपटा ना लगे और आपको चीज़ें याद हो जाएँ, ठीक है। तो I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप हमारे Instagram चैनल या फिर कमेंट सेक्शन में पूछो। तो गाइस नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे पेस्ट ऑफ वीट, ठीक है। तो ये नेक्स्ट लेक्चर जो हमारी आएगी वो आएगी मंडे को, तो बच्चे आप तैयार रहोगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय।